नमस्कार साथियों, जय हिंद, भारत माता की जय। आज जो है आपकी इस ये जो वीडियो है बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है। उसका रीज़न ये है कि जो है आज हम बात करेंगे Rooftop Solar System के बारे में, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत ही अच्छी पहल करके जो है ये योजना लागू की है और इसको आप किस टाइप से अवेल कर सकते हैं, क्या-क्या स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे और किस टाइप से आप जो है इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि इसके जो फ़ायदे हैं वो बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा इसका ये है कि आपका बिजली का बिल जो है वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है। दूसरा फ़ायदा इसका ये है कि आपको कभी भी आ, किसी चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट, किसी चीज़ इन द सेंस आपको ग्रिड के ऊपर डिपेंडेंट रहना नहीं रहना पड़ता। मान लो कोई फ्यूज़ उड़ गया है, मान लो कोई आपका ट्रांसफार्मर जल गया है, तो उस केस में जो है आपको कोई मतलब नहीं है इन चीज़ों से, क्योंकि आपकी इलेक्ट्रिसिटी तो चालू ही रहेगी। तीसरा जो है ये आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा सेव करता है, आपका बिजली का बिल ज़ीरो हो जाता है। इसकी जो लाइफ है बहुत लॉन्ग लाइफ होती है। दूस, दूसरा, अगर आप इसको अपने घर के ऊपर जो है इंस्टॉल करवा लेते हैं रेजिडेंशियल होम के ऊपर, तो आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू भी बढ़ जाती है। तो चलिए इससे ही रिलेटेड आज हम बात करने वाले हैं और ये ये जो है कॉमन प्रॉब्लम है और कॉमन ही वीडियो है, सबके लिए है, ये अकेला कोई एक्स सर्विसमैन के लिए नहीं है। तो चलिए बात कर लेते हैं कि किस टाइप से आपको इसको अवेल करना है, किस टाइप से आप इसका फ़ायदा ले पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सब्सिडी, क्योंकि गवर्नमेंट इस पे सब्सिडी दे रही है दोस्तों। तो सब्सिडी आपको किस टाइप से मिलेगी उसके बारे में हम पहले बात कर लेते हैं। तो देखिए, प्लांट कैपेसिटी क्या रहेगी और उस पर एप्लीकेबल सब्सिडी क्या रहेगी और, और applicable subsidy for special category states, कुछ कैटेगरी है, कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा सब्सिडी दे रही है, ठीक है। तो उन स्टेट्स को आप चेक कर पाएंगे। जैसे कि कुछ स्टेट्स जो हैं, जैसे north eastern states like Sikkim है, उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, यूटीज़ है, जम्मू एंड कश्मीर है, लद्दाख, लक्षद्वीप एंड अंडमान निकोबार। यहाँ पे जो है as comparison as comparison of you know जो अदर स्टेट्स हैं उसके हिसाब से आपको यहाँ पे सब्सिडी जो है वो ज़्यादा मिलती है। तो चलिए बात कर लेते हैं, अगर आपका अप टू थ्री किलो वाट, यानी घर में हम बेसिकली इतना ही जो है सोलर पैनल इंस्टॉल कराते हैं। बहुत सारे घरों में तो हमने देखा है कि सिर्फ आधा किलो वाट का ही, 500 वाट का ही जो है solarsystem लगाते हैं। उनको ज़्यादा मतलब नहीं होता है, उनको फ़ैन से और उनको उनकी जो लाइट्स हैं वो जल जाएं, ठीक है, फ्रिज चल जाए, जस्ट इतना ही काफ़ी होता है इनके लिए। तो अप टू थ्री किलोवाट तक जो है सब्सिडी रहेगी वो अट्ठारह हज़ार पर किलोवाट रहेगी। यानी कि सपोज़ कीजिए अगर आप दो किलोवाट का लगाते हैं तो आपको छत्तीस हज़ार रुपये की सब्सिडी मिलेगी। अगर आपका जो सोलर पैनल है पचास हज़ार रुपये का है तो उस केस में आप यहाँ पे अट्ठारह हज़ार रुपये पर किलोवाट के हिसाब से आप निकाल लीजिए और उतना ही आपको पे पे करना पड़ेगा। जो स्पेशल स्टेट्स हैं उसके लिए आपको बीस हज़ार रुपये की सब्सिडी मिलेगी पर किलोवाट के हिसाब से। अगर आप किसी सोसाइटी में रहते हैं तो वहाँ पे जो आर डब्ल्यू ए है उसका काम है इंस्टॉल कराना। वहाँ पे जो छूट मिलती है वो नौ हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब, नौ हज़ार रुपये पर किलोवाट के हिसाब से आपको जो है सब्सिडी का फ़ायदा मिलता है। अब एप्लीकेबल किस किस के लिए है? The above mention subsidy would be applicable for all subsidy claim submitted on the national portal on और आफ्टर फाइव वन दो हज़ार चौबीस। यानी कि ये जस्ट रिसेंटली ही लॉन्च हुई है। ये जो सब्सिडी के रेट्स हैं ये पाँच जनवरी है 2024 के बाद के रेट्स हैं। उससे पहले जो रेट्स थे वो कम थे, उससे पहले जो गवर्नमेंट है वो सब्सिडी बहुत कम दे रही थी और अभी जो है वो सब्सिडी के रेट जो है वो ज़्यादा हैं। अब इस पे जो कैलकुलेशन है सब्सिडी की, वो कैलकुलेशन कैसे होगी? On the basis of total solar module capacity, solar inverter capacity, capacity approved by discom whichever is lower. यानी कि टोटल जो कैपेसिटी है आपका, इन्वर्टर की जो कॉस्ट है और दूसरी जो उसके अंदर उपकरण लगेंगे उसकी जो कॉस्ट है, ठीक है, और जो कॉस्ट अप्रूव्ड बाय डिस्कॉम है, डिस्कॉम जो एक अथॉरिटी है जो इसको इसकी देखरेख करती है, तो उसके हिसाब से जो है इसकी सब्सिडी वो अप्रूव होगी। अब इस पे हम बात कर लेते हैं कि किस टाइप से आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको सोलर रूफटॉप की वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट की शक्ल आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए इस टाइप की वेबसाइट रहेगी। यहाँ पे आपको आ, सबसे पहले क्योंकि आप नए कस्टमर हैं तो आपको रजिस्टर हेयर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको स्टेट पे जाना है, स्टेट यहाँ पे चूज़ कर लेना है। यहाँ पे आपको स्टेट, उस स्टेट के अंदर आपकी कौन सी जो दो आ, दो या तीन जितनी भी आपकी बिजली वितरण निगम है उनको, उनमें से कोई भी जो भी जिससे भी आपका बिजली का बिल आता है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको अपना बिजली का बिल का नंबर यहाँ पे डालना है और फिर नेक्स्ट कर देना है। अब नेक्स्ट करने के बाद क्या आएगा, देखिए जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो आपका कुछ इस टाइप की जो है विंडो खुल जाएगी। आप देख सकते हैं कि अप्लाई फॉर Rooftop Solar, ठीक है, सिंप्लीफाइड प्रोसीजर है, ऐसा कुछ नहीं है उसके अंदर कि जो चीज़ें बिल्कुल इजी इजी चीज़ें इसके अंदर मांगी गई हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं स्टेप वन में क्या करना है, स्टेप टू में क्या करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ बेसिक डिटेल मांगी गई है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल के अंदर नाम क्या रहेगा, कैटेगरी क्या रहेगी आपकी, जनरल है, एक्स सॉरी एससी है, एसटी है, ओबीसी है। यहाँ पे आपको अपनी जो है एड्रेस डालना होगा। एड्रेस डालने के बाद जो है आपको अपना लास्ट छः महीने में से कोई भी एक बिजली का बिल यहाँ पे अपलोड करना होगा। ठीक है, और बिल बिजली के बिल में से आप यहाँ पे सैंक्शन लोड आपका कितना है वो आपसे मांगा जाएगा। और ये सब चीज़ें जस्ट आपको यहाँ पे जाके और अप, सबमिट कर देनी है। फिर आपको अपनी जो बैंक डिटेल्स है वो यहाँ पे अपलोड कर देनी है। बैंक डिटेल्स आप बाद में भी अपलोड कर सकते हैं। तो सिर्फ इतना सा ही काम है। जब आप ये कर देंगे उसके बाद का प्रोसेस क्या रहेगा उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखिए, जब आप वो कर देंगे तो उसके बाद जो है टेक्निकल फिजिबिलिटी, ठीक है, वो चेक की जाएगी। ठीक है, the submitted application will reach directly to the concern discom for technical feasibility approval. If all the details are correct the application will be approved. अगर जो टेक्निकल टीम है उसको लगेगा कि आपने जो इंफॉर्मेशन सबमिट की है, आपने जो डिटेल सबमिट की है वो सही है, तो उस केस में आपका जो है अप्रूवल हो जाएगा। अप्रूवल होने के बाद ही इसमें आगे बढ़ा जाएगा। अगर रिजेक्ट हो जाता है तो उस केस में करेक्शन के लिए आपके पास दोबारा से वो फॉर्म खुलेगा। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट है selection of vendor and plant installation. अब ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है क्योंकि roof national rooftop solar system के अंतर्गत काफ़ी सारे वेंडर जो है इसके ऊपर रजिस्टर्ड हैं। उसी में से आपको उसी वही जो रजिस्टर्ड वेंडर हैं जो डिस्कॉम ने अप्रूव्ड किए हुए हैं, उन्हीं में से आपको कोई वेंडर सेलेक्ट करना है। आप आपके जो नज़दीकी वेंडर्स हैं वो उसके नाम आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। वहाँ से आप अपना जो है डिटेल्स उनसे मंगवा सकते हैं, कोटेशन मंगवा सकते हैं। जिसकी कोटेशन आपको अच्छी लगे उस कोटेशन पे आप चले जाएं। जब देखिए इसमें देख लेते हैं, upon TFR approval sign agreement with selected registered vendor and proceed for installation of the plant. The list of registered vendor is visible in the vendors in my area tab in the applicant's account on national portal. यानी कि आप जब अपने पोर्टल के ऊपर लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे आप अपना जो है डिटेल्स चेक कर पाएंगे कि कितने वेंडर जो हैं आपके वहाँ पे मिल जाएंगे। तो उसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे।
देखिए, मैं आपको सबसे पहले दिखा दूँ, जैसे मैंने यहाँ पे अपने अकाउंट को लॉगिन किया है। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं कि मैंने जो है अप्लाई कर दिया है, ये फाइनल सबमिशन जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के पास चला गया है। अब इम्पैनल वेंडर जो है, देखिए आप लेफ्ट साइड में देख पा रहे होंगे empanel vendor in my area, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है एक लिस्ट खुल जाएगी इस टाइप की। ये देखिए, ये A B traders, A one Rewari solar infra, A C green tech, Amber solar private, तो ये जो है वेंडर्स आपके पास जो है खुल जाएंगे। यहाँ पे इनका मोबाइल नंबर दिया हुआ है, ईमेल आईडी दी हुई है, या यहाँ पर आप खुद भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट मी के ऊपर क्लिक करेंगे तो इनके पास आप, इनका पास मैसेज जाएगा और ये खुद ही आपसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मल्टीपल वेंडर्स यहाँ पे दिए हुए हैं, या जिन पे आप कॉल कर करके अपनी कोटेशन ले सकते हैं, जो भी आपको लगे कि ये, इस, ये सही है। और दूसरी चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि आप कोई ऐसा वेंडर चूज़ कीजिए जो आपके घर के नज़दीक हो, ताकि कल को अगर कोई प्रॉब्लम आती है, अगर कोई सर्विस रिलेटेड इशू आता है तो जाके आप उसकी गुद्दी पकड़ सकें। यानी कि अगर आपने कोई दूर का बंदा चूज़ कर लिया इसमें कुछ पैसे बचाने के चक्कर में, और कल को कोई प्रॉब्लम आ गई तो उस केस में फिर वो आपकी हेल्प नहीं करेगा, वो पीछा छुड़ाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बात कर लेते हैं इसके बारे में। जब आप वेंडर सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद जो है इंस्टॉल करने के लिए आप वेंडर को बुला लेंगे। वेंडर जो है रजिस्टर्ड वेंडर जो होगा वो विजिबल हो ही जाएगा आपको इस लिस्ट में। ठीक है, अब उसके बाद स्टेप फोर क्या है, submit installation detail. After installation of the plant, submit installation details in the national portal and upload a photo of the applicant with the plant. These details are required for the inspection and net metering of the plant. यानी कि जब आप वेंडर फाइनल कर लेंगे, वेंडर जो है इसको इंस्टॉल कर देगा, तब वेंडर आपकी उस प्लांट के साथ एक फ़ोटो क्लिक करेगा। वो जो फ़ोटो है आप अपने ही पोर्टल के ऊपर आएंगे, दोबारा से लॉगिन करेंगे और उस फोटो को और उस जो नेसेसरी जो प्रूफ्स हैं, इंस्टॉलेशन की जो डिटेल्स हैं, वो वहाँ पे आप अपलोड कर देंगे। ठीक है, उसके बाद discom officials will inspect the system in accordance with the technical criteria prescribed by MNRE. Upon successful inspection net meter would be installed by discom. यानी कि डिस्कॉम जो है जब इंस्टॉलेशन हो जाएगा तो उसके बाद डिस्कॉम जो है ऑफिशियल, उसका जो ऑफिशियल है वो वेरीफाई करेगा चीज़ों को और एक नेट मीटर इंस्टॉल कर देगा वहाँ पे।
उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है project commissioning status. Once the net meter has been installed, the discom official will approve the installation details on the portal and online commission certificate will be generated. The certificate will be visible in the applicant's account. यानी कि जैसे ही आपका नेट मीटर इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद जो डिस्कॉम ऑफिशियल है वो अप्रूव करेगा इंस्टॉलेशन को पोर्टल के ऊपर और ऑनलाइन कमीशन सर्टिफिकेट जो है वो आपको ग्रांट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आता है सब्सिडी का number, subsidy CFA request. After generation of commissioning certificate, the applicant can raise online subsidy claim request by providing applicant's bank details along with the legal copy of cancelled bank check और पासबुक। जैसे कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे जो है आपको अपनी जो बैंक डिटेल्स हैं वो सबमिट करनी पड़ेंगी। ये देखिए, ये बैंक डिटेल्स जो है सबमिट करने का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आप अपना बैंक सेलेक्ट करेंगे, आईएफएससी कोड सेलेक्ट करेंगे, अकाउंट होल्डर नेम सेलेक्ट करेंगे, बैंक अकाउंट नंबर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप चूज़ फाइल करेंगे। आपका कैंसिल चेक जो है वो यहाँ पे आपको अपलोड करना है और सबमिट कर देंगे। और इस तरीके से सबमिट करने के बाद जो है अगर सारी डिटेल्स करेक्ट मिली तो उसके बाद जो है आपकी जो सब्सिडी है वो तीस दिन के अंदर आपको रिलीज़ कर दी जाएगी। देखिए कितना इजी प्रोसेस है। मैंने जस्ट अभी तीन दिन पहले अप्लाई किया है। जैसे ही मेरा ग्रांट होता है तो उस केस में जो है मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा और कैसे ये इंस्टॉल होता है उसकी वीडियो भी मैं बनाऊंगा उस टाइम पे। लेकिन तब तक मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपका खुद का घर है, जड़ से मकान है, तो आप इसका बेनिफिट ज़रूर उठाएं और इसको इंस्टॉल कराएं अपने घर के अंदर। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। जय हिंद, भारत माता की जय।